नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel jagat jankari में। सो आज के वीडियो में बात करने वाले हैं हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से जुड़े हुए सभी कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी जो निकल के सामने आ रही है कि शिक्षा मंत्री कंवर पाल जी का एक बड़ा बयान जो है सामने आ रहा है। वो बयान क्या है उसके बारे में पूरा डिस्कस करने वाले हैं, पूरी रिपोर्ट हम लास्ट तक देखने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ऐसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हम हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से और साथ साथ हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से आप तक पहुँचाते रहते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको रिपोर्ट दिखाने से पहले कुछ चीज़ों के बारे में ज़रूर डिस्कस करना चाहूँगा। जैसे कि आप लोगों को पता है कि फर्जीवाड़े के जो मामले हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के ऊपर जो लग रही हैं, उन आरोपों को खारिज करते हुए शिक्षा मंत्री जी ने ये कहा कि जब उनसे पूछा गया कैबिनेट मीटिंग के बाद कि क्या किया जाएगा अश्विन के, अश्विनी के साथ और साथ साथ जो और दो तीन लोग फंसे हुए हैं और जिन बच्चों के रोल नंबर जो है सार्वजनिक किए गए थे उनके साथ क्या कार्रवाई की जाएगी, तो उन पर एक बड़ा बड़ा बयान उन्होंने दिया कि पुलिस रिमांड, जब उनसे पूछा गया कि पुलिस रिमांड पे कब भेजेंगे आप लोग, क्या इनका होने वाला है, तो उनका ये बयान निकल के सामने आया है, उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को ओपन करके दिखाता हूँ। पुलिस रिमांड देना या ना देना ये अदालत का काम है, ये बोला था कंवर पाल जी ने। अब देखिए कंवर पाल जी ने ये ऐसा क्यों बोला? एक्चुअली में हुआ क्या कि मंत्रिमंडल की एक बैठक हुई थी जिसमें शिक्षा मंत्री जी ने पत्रकारों के सवाल के जवाब देते हुए ये कहा कि जब उनसे पत्रकारों ने पूछा कि सर जो ब-, जो भी फंसे हुए हैं इसमें धांधली में फर्जीवाड़े मामले में उन पर का, क्या कार्रवाई की जाएगी, पुलिस रिमांड में भेजा जाएगा कि नहीं भेजा जाएगा, तो उनका यह बयान था कि ये अदालत तय करेगी, हम नहीं तय करने वाले हैं। उसी बीच जो है एक बयान जो है मुख्यमंत्री जी ने सामने दिया था। मुख्यमंत्री जी ने ये कहा था कि जो, अ, नागर, जो अनिल नागर के पास पैसे बरामद, पैसे ही बरामद नहीं किए गए हैं। मतलब इनका ये कहना था कि देखिए मुख्यमंत्री लाल, मुख्यमंत्री मोहन लाल के, मनोहर लाल के एच, एच पी एस सी के अनिल नागर से ऐसे बरामद न होने बयान पर कहा था कि उनकी पूरी जानकारी दी गई है क्योंकि ऐसी घटनाएं हुई थी। मतलब यह है कि उन्होंने बोला कि पैसे ही बरामद जो है वो अनिल नागर के पास से नहीं हुए थे। तो इस बात पे जो है उनसे जब पूछा गया है कंवर लाल पाल जी से, तो उन्होंने ये कहा कि देखिए जो मुख्यमंत्री जी को जब तक जो नॉलेज पर, जो ही जानकारी थी तभी तक उन्होंने बताया था, पूरी जानकारी उनके पास नहीं थी। तो उनको थोड़ा सा ओवरकम करते हुए इन्होंने ये बयान दिया था कि जो है वो, अ, उनको जो नॉलेज नहीं था, इसलिए वजह से उन्होंने कहा कि अनिल नागर पर पैसे ही नहीं है। तो देखिए ये सब पूरे मामले जो है वो चारों तरफ से, अ, गठित होते हुए जा रहे हैं और उन बच्चों के साथ बहुत ही ज़्यादा अन्याय हो रहा है जिन्होंने एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है ईमानदारी के साथ या जिन्होंने एग्ज़ाम दिए हैं और जो प्रिपरेशन में लगे हुए हैं। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे उलझन जो है पैदा हो रही है। जैसे कि अभी आपको पता है कि कल जो है वो पुलिस रिमांड पे भेजे जा चुके हैं, ऑलरेडी तीनों के तीनों आरोपियों को पुलिस रिमांड पे भेजा जा चुका है। लेकिन अब ये बात कर लेते हैं कि आखिर में हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन और हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन या तो हरियाणा गवर्नमेंट किस तरीके से क्या प्रोसेस में आगे काम कर सकती है। तो हम उम्मीद, हम ये उम्मीद रखते हैं कि जल्द से जल्द जो है इसको क्लियर किया जाए, किसी भी एग्ज़ाम को कैंसिल ना किया जाए। हमारा यही उम्मीद है, क्योंकि जिन बच्चों ने एग्ज़ाम अच्छे से मेहनत से दिया है उनको तो कम से कम आप पास आउट कराइए, और जो आगे वाले आगामी एग्ज़ाम्स हैं उसमें आप कड़ाइयाँ बरकरार करिए, क्योंकि जिन्होंने धांधली की है उनको आप लोग छाटिए, छाट के उनको जेल भेजिए। तो अभी इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। और ऐसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए, ऐसे लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। अभी के इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। Thank you very much for watching this video. Please like, share and subscribe our channel.